श्रीफल नियूस परिवार की प्रस्तुती श्रीफल नियूस निहस्वार्थ सेवा के परियाए पंखवाले गोपाल जी ना प्रसिद्धी की चाह ना धन का लोग मुनी सेवा ही एक मात्र उद्देश जैन समाज में साधू सेवा को सर्वो परी रखा गया है जीवन्त तीर्थ की सेवा से सहज पुन्यारजन होता है ऐसे कुछ ही बिरले श्रावक होते हैं जो सिर्फ सेवा करने में ही विश्वास रखते हैं ख्याती, यश और लाब की आकांगशा उन्हें कभी नहीं रहती वो तो बस अपना कर्तव्य निर्वहन कर खुश हो जाते हैं ऐसे गिने चुने श्रावकों में से एक है गोपा लाल जैन श्रीपल नियूज आज इन्ही का परिचय आपसे करवा रहा है जो सकल जैन समाज के लिए आदर्श और प्रेरना का स्त्रोथ है राजस्थान का निवाई रक्रतिस्थ कजबा जहां लोग सहच और सरल्स्वभावी है वही के निवासी गोपा लाल जैन सालों से मौन रूप से जैन संतों को पिच्छी हितू मोर पंक और अन्यसाधन उपलब्द करवा रहे है इस कारण इनका नाम ही पंक वाले गोपाल जी पढ़ गया है कोपाल जी पताते हैं कि उन्हें इसकी प्रेरणा आचार्य पदम नंदी जी महाराज से मिली सन 1995 में निवाई में महाराज श्री का चातुरमास हुआ था उसी समय आचार्य श्री की प्रेरणा से मैंने उनके पूरे संग को पिच्छी के पंक भेट किया बस तभी से यह सिलसिला निरंतर चारी है जंगल से मोरपंक एकत्र करना और उसे साधू संतों तक पहुचाना निर्बाद रूप से यह कार्य उनकी जीवन चर्या का हिस्सा बन चुका है गोपाल जी के अनुसार इस पुनीत कार्य में धीरे धीरे अन्य श्रावक भी चुड़ते चले गए और अब इसने एक टीम का रूप ले लिया है आस्ता से परिपूर्ण इस कार्य में लगे प्रत्येक श्रावक की भावना मुनी सेवा ही है एक संग से शुरू हुआ यह कारी अब 50 संग तक पहुँच चुका है निवाई और आसपास के लोग भी गोपाल जी के इस पुनीत कार्य में बढ़ चड़ कर अपना योगदान देते हैं जिसको भी जहां मोर पंक मिलते हैं वो अपने आप गोपाल जी के घर पंक पहुचा जाता है उसके बाद सभी पंको को एकत्र कर उनकी साज संभाल कर उन्हें गाड़ी में लखकर गोपाल जी निकल पड़ते हैं गुरू जनों की शरणमी नवरात्र की दिनों में पंको को यथेश्ट स्थान पर पहुचाना ही उनका परमध्य होता है जिसे वे बिनारुके पूर्ण करते हैं शायद यही उनकी भक्ती का स्वरूप है श्रीफल परिवार से अपने अनुभव वाटते हुए गोपाल जी ने कहा कि मैं इस कारी का प्रचार प्रसार कर किसी प्रसिधी की चाहा नहीं रखता मेरी सिर्फ इतनी चाहा है कि सभी श्रावक अपने अपने सामर्थ या अनुसार मुनी सेवा करें वे जो भी सहयो कर सकते हैं अवश्य करें यह श्रावक धर्म के निर्वहन का तरीका है और इसमें देखा जाए तो लाव श्रावक का ही है उसे गुरु कुरुपा और आशिरवाद स्वतह मिल जाता है गोपाल जी के विचार सत्य ही तो है अगर हर व्यक्ति सामर्थ्य अनरूप मुनि सेवा करेगा तो धर्म रक्षा धर्म प्रभावना का करतव्य कर्म सहज ही पूर्ण कर लेगा श्रीपल न्यूज की इस प्रस्तुती के पीछे बस यही भावना है कि समाज गोपाल जी जैसे श्रावकों से सीख ले और जैन धर्म के सरक्षन और समवर्धन में अपना बहुमूल्य योगदान अमश्य करे इस या बेक्षा के साथ सभी को जह जिनेंद्र राखी जैन की विशेश रिपोर्ट